How to fix OnePlus 8T call setting error problems. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों जैसे कि आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे दोस्तों लिखा हुआ है कॉल सेटिंग एरर, नेटवर्क और सिम कार्ड एरर। ठीक है, यानी कि दोस्तों यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हुआ है, आपके कॉल सेटिंग पे एरर हुआ है और वो किस वजह से हो रहा है, नेटवर्क और सिम कार्ड के वजह से। ठीक है, तो ये प्रॉब्लम दोस्तों आपको तब आते हैं जब आप कॉल बेरिंग के पास जाते हैं, कॉल बेरिंग इनेबल करने के लिए जाते होंगे या फिर ठीक है कॉल बेरिंग चेक करने के लिए जाते होंगे, तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं कॉल सेटिंग एरर, नेटवर्क और सिम कार्ड एरर। तो ये किस तरीके का प्रॉब्लम है और कैसे सॉल्व होगा ये प्रॉब्लम, आज की इस वीडियो पे मैं आपको यही बताने वाला हूँ। वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। साथ ही साथ अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके आपको bell icon क्लिक कर देना है। अगर आपको ऑनलाइन पैसा कमाना है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों <clears throat> आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे क्या करना है। आप दोस्तों अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिएगा। ठीक है, रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको दोबारा से चेक करके देखना है। अगर Problem Solved हो जाता है ठीक है, अगर नहीं होते तो आप अपने फ़्लाइट मोड को ओपन करेंगे। फ़्लाइट मोड को इनेबल करके करीब एक मिनट आपको वेट करना है। ठीक है, तो एक मिनट वेट करने के बाद दोस्तों आपको फ़्लाइट मोड डिसेबल करना है और उसके बाद दोबारा से रीचेक करके देखना है कि आपका Problem Solved हुआ है या नहीं हुआ है। अगर सॉल्व हो जाते हैं ठीक है, अगर सॉल्व नहीं होते तो नेक्स्ट सॉल्यूशन फॉलो करना है, जो कि दोस्तों आपको जाना है सिस्टम पर, रीसेट पर क्लिक करना है और उसके बाद reset WiFi mobile and Bluetooth पर क्लिक करके सिम कार्ड सेलेक्ट कर लेना है, जो भी सिम आप यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद रीसेट सेटिंग पर क्लिक करके मोबाइल पासवर्ड को दे देना है एंड then आपके नेटवर्क सेटिंग रीसेट हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद आपको क्या करना है, आपको जाना है ऊपर में, तो यहाँ पे मिलेगा ऐप्स एंड नोटिफिकेशंस। तो ऐप्स एंड नोटिफिकेशन पे जाने के बाद आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा सी ऑल ऐप्स, तो इसमें आपको टैप कर देना है। इसमें टैप करने के बाद आपको फ़ोन सर्विस सर्च करके जाना है। ठीक है, तो पी के ऑप्शन पे आपको मिल जाएगा फ़ोन, तो उसमें क्लिक कीजिए, स्टोरेज पर जाइए, इसका डेटा को क्लीन कीजिए, क्लियर डेटा ओके एंड आपको बैक कर देना है। और उसके बाद आप सिंपली पूरा बैक कीजिए, मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए एंड then दोबारा से जाके चेकआउट करके देखिए, प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। तो बेसिकली दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है आपको आते हैं नेटवर्क की वजह से। ठीक है, तो जब आपके नेटवर्क पे अप डाउन रहते हैं या फिर किसी भी तरीके का प्रॉब्लम आते हैं तो आप पहले तो नेटवर्क को फिक्स करें, उसके बाद आप जाके दोबारा से चेक कीजिए, Problem Solved हो जाएगा।
ठीक है, इस तरीके से आप प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आपके जो मोबाइल की सिम है उसको आप इजेक्ट और इंसर्ट भी कर सकते हैं। ठीक है, तो इससे भी दोस्तों कई बार आपका Problem Solved हो जाते हैं। और अगर आपका मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है तो सॉफ्टवेयर अपडेट करके ही यूज़ करें ताकि आपको इस तरीके का कोई भी प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, इसके रिलेटेड अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ जाते हैं तो आप हमें सिंपली दोस्तों comment कर सकते हैं या फिर दोस्तों आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। ठीक है, आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आएगा। Thanks for watching.